अध्याई चौदै उस समय चौथाई देश के राजा हेरो देश ने यीशू की चर्चा सुनी और अपने सेवकों से कहा ये यहुना बाप्तिस्मा देने वाला है वो मरे हो में से जी उठा है इसलिए उससे सामध के काम प्रकट होते हैं हेरो देश ने अपने भाई फिलिप्पुस की पत्नी हेरो दियास के कारण यूहना को पकड़ कर बाधा और जेल खाने में डाल दिया था क्योंकि यूहना ने उससे कहा था इसको रखना तुझे उचित नहीं है और वो उसे मार डालना चाहता था पर लोगों से डरता था क्योंकि वो उसे भविश्य द्वक्ता जानते थे और वो उसे मार डालना चाहता था पर लोगों से डरता था क्योंकि वे उसे भविश्य द्वक्ता जानते थे पर जब हेरो देश का जन्म दिन आया तो हेरो द्यास की बेटी ने उच सब में नाच दिखा कर हेरो देश को खुश किया इसलिए उसने शपत खा कर वचन दिया कि जो कुछ तुम मांगेगे मैं तुझे तूँगा वो अपनी माता की उसकाई हुई बोली राजा दुखित हुआ पर अपनी शपत के और साथ बैठने वालों के कारण आग्या दी और जेल खाने में लोगों को भेज कर युहना का सिर कटवा दिया उसका सिर थाल में लाया गया और लड़की को दिया गया वो उसको अपनी मा के पास ले गई और जेल खाने में लोगों को भेज कर युहना का सिर कटवा दिया उसका सिर थाल में लाया गया और लड़की को दिया गया वो उसको अपनी मा के पास ले गई उसके चेलों ने आकर उसकी लोथ को ले जाकर गार दिया और येशु को इसका समाचार दे दिया जब येशु ने ये सुना तो नाव पर चड़कर वहां से किसी सुनसान जगा एक आंत में चला गया लोग ये सुनकर नगर से पैदल उसके पीछे हो लिये उसने निकल कर बड़ी भीड देखी और उन पर तरस खाया और उसने उनके बीमारों को चंगा किया जब साँच हुई तो उसके चेलों ने उसके पास आकर कहा ये तो सुनसान जगे है और देर हो रही है लोगों को विदा किया जाए कि वे बस्तियों में जाकर अपने लिए बोजन मोल ले येशु ने उनसे कहा उनका जाना आवशक नहीं तुम ही इन्हें खाने को दो उन्होंने उससे कहा यहां हमारे पास पाँच रोटी और दो मचलियों को चोड़ और कुछ नहीं है उसने कहा उनको यहां मेरे पास लिया तब उसने लोगों को घास पर बैठने को कहा और उन पांच रोटियों और दो मचलियों को लिया और स्वर्ग की ओर देखकर धन्यवाद किया और रोटियां तोड़ तोड़ कर चेलों को दी और चेलों ने लोगों को और सब खाकर त्रिप्त हो गए और उन्होंने बचे हुए टुकडों से भरी हुई बारे टोकरियां उठाई और खाने वाले स्थ्रियों और बालकों को छोड़ कर पांच हजार पुरुशों के अटकल थे और उसने तुरंत अपने चेलों को बर्बस नाव पर चड़ाया कि वो उससे पहले बार चले जाएं इतने में वो लोगों को विदा करते वो लोगों को विदा करके प्रार्तना करने अलग पहाड पर चड़ गया और सांच को अकेला था उस समय नाव जील के बीच लहरों से डगमगा रही थी क्योंकि हवा सामने की थी और वो रात के चौथे बहर जील पर चलते हुए उनके पास आया चेले उसको जील पर चलते हुए देखकर घबरा गए और कहने लगे वो भूत है और डर के मारे चिला उठे यीशु ने तु प्रभू यदि तू ही है तो मुझे अपने पास पानी पर चल कर आने की आग्यं दे उसने कहा आ तब पतरस नाव पर से उतर कर यीशु के पास जाने को पानी पर चलने लगा पर हवा को देखकर डर गया और जब ढोगने लगा तो चिला कर कहा ये प्रभू पुझे बचा येशु ने तुरंत हाथ बढ़ा कर उसे थाम लिया और उससे कहा हे अल्प विश्वासी तुने क्यों संदेह किया जब वे नाव पर चड़ गए तो हवा थम गए इस पर जो नाव पर थे उन्होंने उसे दंडवत करके कहा सच मुझ तु परमिश्वर का पुत्र है वे पार उतर कर गन्य सरत देश में पहुचे और वहा की लोगों ने उसे पहचान कर आसपास के सारे देश में कहला भेजा और सब बीवारों को उसके पास लाए और उससे बिनती करने लगे कि वो उन्हें अपने वस्त्र के आचल ही को छूने दे जितनों ने उसे चुआ वे चंगे हो गए